उत्तर प्रदेश की ब्यूरोक्रेसी इतनी बड़ी है कि अगर एक छोटी सी हलचल होती है तो पत्तों की तरह पूरा पेड़ खड़खड़ाने लगता है। बात आज सीनियर लेवल पर केंद्र से आए एक फरमान की होनी है। ये फरमान आया है यूपी की अपर मुख्य सचिव वित्त राधा एस चौहान के लिए। राधा एस चौहान को केंद्र में बहुत बड़ा पद मिला है, डीओपीटी की वो सचिव बनाई गई हैं, यानी पूरी भारत की ब्यूरोक्रेसी की वो मुखिया होंगी। लेकिन उनकी एक इस तैनाती आदेश आने से ब्यूरोक्रेसी के तमाम सारे समीकरण बदल गए हैं। ये समीकरण क्यों बदले, इसका क्या असर होगा, हम इसको थोड़ी देर समझते हैं। समीकरण ये है कि राधा एस चौहान की नौकरी अभी दो साल से ज़्यादा है। केंद्र में उनको इतनी बड़ी तैनाती आ गई, अब वो सीधे प्रधानमंत्री के कार्यालय से जुड़ी रहेंगी और डीओपीटी जैसे विभाग का उनको सेक्रेटरी बनाया गया, बड़े सम्मान की बात है, और वो जल्दी ही यूपी से जाएंगी। लेकिन जब वो जाएंगी तो वित्त सचिव की कुर्सी खाली हो जाएगी, सेल टैक्स डिपार्टमेंट की कुर्सी खाली हो जाएगी। जब ये दो बड़े महकमे खाली होंगे तो ऐसे में उनकी जगह कौन लेगा? सबसे प्रबल दावेदार वित्त सचिव के अमित मोहन प्रसाद को माना जा रहा है। अमित मोहन प्रसाद इस समय यूपी के स्वास्थ्य सचिव हैं। कोरोना की दो दो तीन तीन लहर उन्हीं के टाइम में आई, फेस किया गया। अच्छा, वित्त विभाग के लिए एक फंडा ये बनता जा रहा है, एक सोच ये बनती जा रही है कि अफसर थोड़ा खड़ूस टाइप के लगाओ, जो फाइलों पर क्वेरी लगावे, रोके, आसानी से वित्त का मामला रिलीज ना करे पैसा कौड़ी। तो अमित मोहन थोड़ा इसमें फिट बैठते हैं। जब एक चैन चलेगी, जब एक कड़ी खिसकेगी वित्त से, तो फिर स्वास्थ्य वाले का नाम आया, फिर स्वास्थ्य में कौन जाएगा, फिर और कुछ विभाग हैं उन पर उन पर भी बदलाव होगा। तो एक ब्यूरोक्रेसी में अचानक सी हलचल चल रही है। योगी पार्ट टू में जो बड़े बड़े परिवर्तन हुए वो भी काफ़ी चौंकाने वाले हुए थे। एक महीने से थोड़ा समय बीता है सरकार को बने हुए, दूसरी लिस्ट का इंतजार हो रहा है। और ये जो योगी पार्ट टू है, इसमें अभी तक जो तैनातियां हुई हैं उससे लोगों को लगता है कि सरकार चुन चुन कर अफसरों को रखेगी। वित्त सचिव की कुर्सी पर अगर अमित मोहन प्रसाद आते हैं तो स्वास्थ्य सचिव की कुर्सी पर किसको लाया जाएगा? जूनियरिटी सीनियरिटी कोई मतलब नहीं है। कुछ लोग धीरज साहू का भी नाम ले रहे हैं कि उनको स्वास्थ्य सचिव बनाया जा सकता है, लेकिन कहते हैं ना कि एक से बढ़कर एक, सरकार को भी ऐसे अफसरों की भी ढूंढ ढूंढ के लाती है। ताला खुलने का इंतजार है किस्मत का लोगों के।
लेकिन इसी बीच हम कुछ ऐसे नामों की भी चर्चा कर लें जिनका किस्मत का ताला बंद है, जिनकी किस्मत कहीं अटकी हुई है। अगर आप देखें तो पिछले पाँच सालों से सामान्य प्रशासन में प्रमुख सचिव के पद पर जितेंद्र कुमार काम कर रहे हैं। वो भी उम्मीद करते हैं कि नई सरकार आई है, कुछ हृदय परिवर्तन हुआ हो, कुछ उनको भी काम करने का अवसर मिले और इस बार वो अपने काम से सरकार को प्रभावित करें। उनकी नौकरी अभी करीब चार साल बची हुई है। एक और महत्वपूर्ण नाम है जो इस समय राजस्व परिषद में तैनात हैं, वो हैं रजनीश गुप्ता का। गुप्ता उन्नीस सौ नब्बे बैच के आईएएस अफसर हैं। उनकी नौकरी डेढ़ साल से थोड़ा ज़्यादा बची हुई है, यानी कि दिसंबर 2023 में वो रिटायर हो जाएंगे। तीन साल से ज़्यादा का समय हो गया, एक मामूली से आरोप में, एक मामूली से नाराज़गी के कारण वो राजस्व परिषद में पड़े हुए हैं। कईयों के दिन बहुरे, लेकिन उनका समय नहीं बदला। अब अगला नाम आता है, अभी हाल में प्रमुख सचिव बन गए हैं डॉक्टर हरिओम का। डॉक्टर हरिओम पिछले पाँच साल से जीएडी सामान्य प्रशासन विभाग में सचिव हैं। वो साहित्यकार भी हैं और गाने भी गाते हैं, गज़ल भी गाते हैं। उनकी गज़ल की एक लाइन है कि मैं तेरे प्यार का मारा हुआ हूँ। पिछले पाँच साल से वो प्यार मोहब्बत के तो नहीं, लेकिन सरकारी उपेक्षा के मारे हुए हैं। अब ज़रूरत है कि उनको भी कहीं मौका दिया जाए। वैसे भी डॉक्टर हरिओम का नाम अगर गोरखपुर के एक मामले को छोड़ दिया जाए तो उनकी छवि, साख और ईमानदारी अभी तक उस पर कोई उंगली नहीं उठी है। अब अगला नाम आता है जिसमें पवन कुमार, अभय सिंह, ये लोग शामिल हैं। हालांकि सरकार इनको शासन में ले आई है, तैनाती है, लेकिन महत्वहीन पदों पर हैं। कोशिश करेंगे कि नया साल है, नई सरकार है, तो हो सकता है कि उनकी किस्मत भी कुछ चमके। तो कुल मिलाकर यह है कि एक ईंट खिसकेगी तो बहुत सारी कड़ियाँ जुड़ेंगी, बहुत सारी चीज़ें चल निकलेंगी। जैसे चैन होती है, एक एक गुटके पर आगे बढ़ती रहती है। फिलहाल हम लौट कर आते हैं राधा एस चौहान की तरफ। उनकी नौकरी अभी 2024 तक है, सवा दो साल से ज़्यादा है। वो दिल्ली की रहने वाली हैं। उनके पति उत्तर प्रदेश पुलिस में डीजी रैंक के पद पर तैनात हैं, डीजी इंटेलिजेंस हैं डीएस चौहान साहब, जिनकी साख सरकार में काफ़ी ऊंची है।
राधा एस चौहान दिल्ली जाएंगी, ये तय है, और जब वो जाएंगी तो यूपी की ब्यूरोक्रेसी में कितनी हलचल मचेगी, कितना फेरबदल होगा, ये आने वाले कुछ ही दिनों में आपके सामने आएगा। योगी आदित्यनाथ को इस बार लोग बदली हुई छवि में देख रहे हैं, वो उनसे उदारता की उम्मीद करते हैं। अफसरों के लिए एक अवसर की तरह है कि शायद इस बार उनकी भी लॉटरी लग जाए, उनके भी जीवन में कुछ बहार आ जाए। लेकिन ब्यूरोक्रेसी में कुछ अफसर ऐसे भी हैं जो सोचते हैं कि पूरा प्रदेश उन्हीं से चलता है, उनके न रहने पर सरकार बैठ जाएगी। ये भ्रम, ये स्थिति किसी को ज़्यादा पालनी नहीं चाहिए, क्योंकि एक सतत प्रक्रिया है, समय अपनी गति से चलता रहता है। जो लोग ऐसा भ्रम पालते हैं उनके लिए एक साहित्यकार ने लिखा भी है, और जाते जाते हम आपको इन्हीं शब्दों के साथ छोड़ भी जाएंगे कि खुशफहमियों के सिलसिले कुछ इस कदर फैले हैं कि हर ईंट सोचती है कि दीवार हमसे ही है। बहरहाल इस बार के पावर सेंटर में इतना ही। अगले सप्ताह आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।